नमस्कार, कैसे हैं आप? वैकल्पिक चिकित्सा में मैं Nirdosh Kaushik कारपोरेट जगत की समस्याओं के विषय में चर्चा हो रही थी, तो उससे क्या क्या समस्याएँ उत्पन्न होती हैं ये सभी आपको पता चल गया। अब देखिए कि हम उनका निवारण कैसे करें। तो चूँकि मैं वैकल्पिक चिकित्सा में योग और विकल्प का सहारा ले रही हूँ, तो सबसे पहले बताऊँगी कि योग के द्वारा हम तनाव कैसे कम कर सकते हैं। तो आप षटकर्मा षटकर्मा में जल नेति करें, और क्योंकि हमने बताया है कि तनाव से हमारे अंदर एसिडिक प्रॉब्लम होती है और वो हमारे दिलो दिमाग को कमजोर करती है, तो जल नेति करें, कुंजल क्रिया करें, और ये सब भी आपको थोड़ा मुश्किल लगती है। वैसे तो कुछ भी मुश्किल नहीं है, मैं वीडियोस डाल रही हूँ और भी नेट पर निकल आते हैं। कपाल भाती अवश्य करें, ये बहुत ही आसान है। और टीटी के ताड़ासन, तिर्यक ताड़ासन और कटी चक्रासन ये भी करना चाहिए। प्राणायाम में करें आप नाड़ी शोधन प्राणायाम, इसके विषय में मैंने कई बार चर्चा की है अपनी वीडियोस में। और भ्रामरी कर सकते हैं, लेकिन एक नाड़ी शोधन भी करेंगे आप तो अति लाभदायक होता है। उसके बाद हम देखेंगे कि मनोवैज्ञानिक रूप से हम क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम आत्म तत्व का बोध करें, आत्मा का ज्ञान प्राप्त करें कि ये हमारी आत्मा क्या है। ईश्वर अंश जीव अविनाशी, हम ईश्वर का अंश हैं तो हम कैसे कर सकते हैं ऐसा। और उसके बाद जो हमारे अंदर तत्व है उसका बोध करेंगे तो निश्चित रूप से हमारी कमियाँ, हमारे अभाव हमें पता चलेंगे। और जब ये पता चलेंगे तो हम उन कमियों को निकालने के लिए ये न के न प्रकारेण हम प्रयास करेंगे। और जब हम उसको किसी भी प्रकार से प्रायश्चित करके अपने आप को सुधारेंगे, योग से, आयुर्वेद से और ईश्वर प्रणिधान से, सत्संग, भजन, अच्छी बातें सुनकर, जहाँ भी कुछ अच्छाई मिलेगी उसको गेन करके, तो वो फिर हमारी की जो दुष्वृत्तियाँ हैं वो निकल जाएँगी और फिर हम कर्म के सिद्धांत का अनुपालन करेंगे कि कर्म करेंगे और फल की इच्छा परमात्मा पे छोड़ देंगे। जब हमारा आचार विचार अच्छा होगा तो परमात्मा क्यों ना हमारा साथ देगा, बिल्कुल वो हमारा साथ निश्चित रूप से देगा। उसके बाद देखिए कि हमें बाधा कहाँ आ रही है कार्य में। दबाव ज्यादा होता है तो आप दबाव न दें, न स्वयं पर दबाव रखें, न ही अपने कर्मचारियों पर दबाव रखें। कार्य के संपादन की समय जो सीमितता है उसको थोड़ा सा बिल्कुल बाउंड न करें और बिल्कुल खुला भी न छोड़ें। कार्य संपादन की जो एक समिति आप बनाते हैं, उसमें एक ही व्यक्ति पर बोझ न पड़े, सबको अच्छी तरह से उसको अलग अलग कार्य सौंप कर और समय समय पर उनको प्रोत्साहित करते रहें। और मानव संसाधन की कमी जब हो जाती है तब भी बाधाएँ आती हैं तो हमें मानव संसाधन की पहले कमी न हो ऐसा ध्यान देना है। उनीदापन, काम में आलस्य, अरे आज नहीं कल हो जाएगा, क्या कर्मचारी ऐसा तो नहीं कर रहे, क्या नीरसता तो नहीं आ रही। अब नीरसता का कारण देखिए, तो समय समय पर उनका प्रोत्साहन करेंगे। और जॉब छूटने का आजकल बहुत डर होता है लोगों को, तो अपना सही निर्णय नहीं दे पाते, भय से बस मालिक हाँ जी हाँ जी जैसे है कहते रहते हैं, तो उससे भी काम नहीं चलता। प्रत्येक व्यक्ति को अभिव्यक्ति का पूर्ण स्वतंत्रता होनी चाहिए। हाँ, ये बुद्धि यदि आपकी विवेक के साथ है तो निर्णय आपके हाथ में होगा, और यदि बुद्धि पूर्ण विवेक के साथ चल रही है तो आप निश्चित रूप से अच्छा निर्णय लेंगे। तो आज की श्रृंखला में इतना ही, कल फिर मिलते हैं अगले आयाम।